चलिए आज शुरू करते हैं सेट नंबर दो। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है और आपको समझना है कि आप एग्जाम में बैठे हैं और इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में आया हुआ है, आप कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। पहला नंबर प्रश्न है, चाय के मूल्य में 10 परसेंट की कमी होने के कारण दो सौ सत्तर रुपया खर्च करने पर पहले से 250 ग्राम चाय अधिक आती है। चाय का पहले वाला भाव तथा नया भाव ज्ञात करें। बहुत ही आसान प्रश्न है और वीवीआई प्रश्न है। इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है और इस तरह का प्रश्न को मैं पहले सॉल्व करके बता चुका हूं। अगर आप पहले का वीडियो देखे होंगे तो इस प्रश्न को आप बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर लेंगे। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो कितना खर्च कर रहा है, 270 रुपया। तो सबसे पहले आपको लिखना है 270 रुपया और बटे में कितना ग्राम चाय अधिक आ रही है, यानी कि 250 ग्राम चाय अधिक आती है, तो इसको यहाँ पर बटे में लिखना है। अगर ये केजी में है तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये ग्राम में है तो इसको आपको केजी में बदल लेना है। केजी में बदलने के लिए 1000 से डिवाइड करना होगा। इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट हो जाएगा। समझने का कोशिश कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर गुना में आपको समझना है, 10% का कमी हुआ है तो यहाँ पर आपको 10 रखना है और बटे में 100 रखना है। समझने का कोशिश कीजिएगा। और सेम फॉर्मूला यहाँ पर रखेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा चेंजिंग होगा, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो कितना खर्च किया है, 270 रुपया और बटे में कितना अधिक चाय आ रहा है तो 250 ग्राम, 250 ग्राम, लेकिन इसको केजी में बदलेंगे तो यहाँ पर पॉइंट देना होगा, यानी कि 1000 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, कितना कमी हुआ है, 10% का कमी हुआ है तो यहाँ पर आपको 10 रखना है। अब यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर क्या लेंगे, यहाँ पर 100 लिए हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कमी हुआ है तो 100 माइनस 10 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 90। अब इसी को सॉल्व करेंगे तो दोनों भाव मालूम हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर पॉइंट है तो पॉइंट को हटाना है। एक बार हटा लीजिए या सबसे पहले ये दो जीरो यहाँ से हटा देते हैं। अब आपको क्या करना है, समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर पॉइंट है तो पॉइंट को हटाएंगे, एक दो तीन, यानी कि तीन अंक के बाद है तो यहाँ पर आपको 1000 से ऊपर में गुना करना होगा, या डायरेक्ट आप यहाँ पर तीन जीरो रख सकते थे। अब यहाँ पर क्या करेंगे तो नीचे में कितना है, यानी कि टू फाइव। अब यहाँ पर जीरो है तो आप गुना में 10 रख सकते हैं। अगर गुना में 10 नहीं रखते तो क्या होता, 250 होता। समझने का प्रयास कीजिएगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो काटने में बहुत आसान होगा, आपको आसान बनाना है, समझने का कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर भी क्या है तो ये कट जाएगा और ये कट जाएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा। एक बार अच्छा से समझ लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। अब यहाँ पर आपको समझना है, सबसे पहले सबसे पहले क्या करेंगे, ये पॉइंट को हटाएंगे। जब ये पॉइंट को हटाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर तो पहले से एक जीरो है, अब ये पॉइंट को हटाएंगे तो 1000 से ऊपर में गुना हो जाएगा। ये आप डायरेक्ट इसमें तीन जीरो बढ़ा सकते थे। नीचे में क्या है, यानी कि यहाँ पर 250 है, लेकिन यहाँ पर 10 को आप अलग कर देंगे तो आसान होगा, और यहाँ पर गुने में 9 है। देखिए बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले यहाँ से एक जीरो काट देंगे तो यहाँ पर देखिए 25 चौके 100, बहुत ही आसान तरीके से कट चुका है। अब यहाँ पर देखिए इसको गुना कर लेंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस के आठ हाथ में दो और चार दूना आठ, चार दूना आठ और दो दस, यानी कि इतना आ गया। और यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर भी एक जीरो काटेंगे और यहाँ पर भी पच्चीस चौके सौ हो जाएगा। और यहाँ पर देख लीजिए नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस और एक जीरो। अब यहाँ पर कितना है, चार है, तो चार तिया बारह और एक जीरो बैठा देंगे। यानी कि यहाँ पर क्या है, अब समझने का कोशिश कीजिएगा। अब यहाँ पर आपको समझना है कि पहले वाला भाव कौन सा है, तो पहले वाला भाव क्या होगा, ज्यादा होगा। यहाँ पर क्या बोला है, चाय के मूल्य में दस परसेंट का कमी हुआ है, तो कमी होने के बाद वाला भाव कम होगा और पहले वाला भाव ज्यादा होगा। तो इसमें क्या बोला है, तो सबसे पहले लिखा है चाय का पहले वाला भाव, तो सबसे पहले पहले वाला भाव लिखेंगे, इसके बाद कमी होने के बाद वाला भाव कितना है, तो 108 है। देख लीजिए कहां पर है, तो 120 और 108 कहां पर है, तो 120 और 108, यानी कि क ऑप्शन सही है। अगर आप एक बार अच्छा से सीख लेंगे, समझ लेंगे, तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अगला प्रश्न दूसरा नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। एक पाइप की गति दूसरे पाइप से तिगुना है, यदि दोनों मिलकर खाली टंकी को 36 मिनट में भर दें तो धीमी गति वाला पाइप इसे कितने समय में भरेगा। बहुत ही आसान प्रश्न है और वीवीआई प्रश्न है। ये प्रश्न नल और टंकी से है। नल और टंकी अभी मैं नहीं पढ़ाया हूं, बाद में पढ़ाऊंगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, इसको ट्रिक में सॉल्व करना है, बहुत ही आसान ट्रिक है। और ट्रिक में सबसे पहले तेज गति वाला का समय निकलेगा, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो समझने का प्रयास कीजिएगा। इसमें क्या बोल रहा है, एक पाइप की गति दूसरे पाइप से तिगुना है। तिगुना बोला है तो ऊपर में आपको चार रखना है और नीचे में आपको तीन रखना है। समझने का कोशिश कीजिएगा। अगर अगर इसमें बोला होता चार गुना तो क्या करते, ऊपर में पांच और नीचे में चार रखते। तो यहाँ पर तीन गुना बोला है तो ऊपर में चार नीचे में तीन, और दोनों मिलकर कितना समय में भर देता है, यहाँ पर दिया हुआ है। यदि दोनों मिलकर खाली टंकी को 36 मिनट में भर दें तो यहाँ पर आपको 36 रखना है, तो तेज गति वाला का समय निकल जाएगा। मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूं, यहाँ पर क्या है, तेज गति वाला का समय, तो ये क्या निकल रहा है, तेज गति वाला का समय निकल रहा है। तो यहाँ पर देखिए बारह तिया छत्तीस हो जाएगा और बारह चौके अड़तालीस, यानी कि तेज गति वाला 48, अब यहाँ पर घंटा है या मिनट है, मिनट है, तो 48 मिनट में भर सकता है। तेज गति वाला 48 मिनट में भर सकता है, तो धीमी गति वाला को ज्यादा समय लगेगा, तो कितना ज्यादा समय लगेगा, तो तीन गुना लगेगा। समझने का कोशिश कीजिएगा। तो धीमी गति वाला को कितना समय लगेगा, ये तेज है तो इतना लग रहा है, और जो धीमी है उसको कितना लगेगा, ज्यादा लगेगा। तो कितना ज्यादा लगेगा, यहां पर तीन गुना बोला है तो इसमें तीन गुना हो जाएगा। समझने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए तीन अठे चौबीस के चार और तीन चौके बारह और दो चौदह, यानी कि एक सौ चौवालीस मिनट लगेगा धीमी गति वाला को भरने में। तो इसमें क्या बोला था, तो धीमी गति वाला पाइप इसे कितने समय भरेगा, तो 144 मिनट में भरेगा। देख लीजिए कहां पर है, तो ग ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। छह साल पहले दो व्यक्तियों पी और क्यू की आयु का अनुपात तीन अनुपात दो था।
चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात सात हो जाएगा। पी की आयु कितनी है? बहुत ही आसान प्रश्न है और VVI प्रश्न है। ऑप्शन को चेक करके आप आंसर बता सकते हैं। तो कैसे ऑप्शन को चेक करना है? सबसे पहले आपको ऑप्शन को लिख लेना है, A B C D. A में दस है, बी में बारह, सी में चौदह, डी में आठ। समझने का कोशिश कीजिएगा। पी की आयु कितनी है, यानी कि वर्तमान आयु ज्ञात करना है तो ऑप्शन वर्तमान का होगा। समझने का कोशिश कीजिएगा। और सबसे पहले जो अनुपात दिया हुआ है वो कब का है? छह साल पहले का है। तो आपको क्या करना है, हमेशा ऑप्शन को चेंज करना है, यानी कि पहले वाला अनुपात कब का है, छह साल पहले का है, तो आपको ऑप्शन को छह साल पहले में चेंज करना होगा। तो छह साल पहले में चेंज करने के लिए घटाना पड़ेगा। जैसे समझने का कोशिश कीजिएगा, जैसे अभी मेरा उम्र तीस साल है तो पांच साल पहले कितना था, यानी कि पच्चीस साल, यानी कि पांच घटाना पड़ा। उसी तरीके से आपको यहाँ पर ऑप्शन को चेंज करना है छह साल पहले में, तो सभी में छह घटा देना है। तो इसमें छह घटाएंगे तो चार, इसमें छः घटाएंगे तो छः, इसमें छः घटाएंगे तो आठ सौ चौदह, इसमें छः घटाएंगे तो दो। अब आपको समझना है ये छः साल पहले में चेंज हो चुका है और छः साल पहले का अनुपात कितना है P और Q का, तो तीन अनुपात दो है। समझने का कोशिश कीजिएगा, किसका निकालना है, P का। तो अनुपात में P का कितना है, तीन है, तो तीन से इसको डिवाइड करके देखेंगे, ये डिवाइड होगा नहीं होगा, ये होगा, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, यानी कि चार ऑप्शन में मात्र और मात्र एक ऑप्शन डिवाइड हुआ तो इसका आंसर मिल चुका है, यानी कि इसका आंसर कौन सा होगा, बी ऑप्शन, यानी कि बारह। बहुत ही आसान है। इस तरीके से आपको एग्जाम में सॉल्व करना है। अगर एक ऑप्शन न कट के दो ऑप्शन कटता या तीन ऑप्शन कटता तो दूसरा अनुपात से चेक करते। यहां पर आंसर मिल चुका है, लेकिन मैं एक बार समझा देता हूं। अगर दो ऑप्शन कटता तो आपको आंसर नहीं मिला है, एक ऑप्शन कट रहा है इसलिए आंसर मिल गया। अगर इसमें दो ऑप्शन कटता या तीन ऑप्शन कटता तो आंसर कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन एक ऑप्शन कट रहा है तो आंसर कंफर्म हो गया है। अब मान के चलते हैं कि अगर इसमें दो ऑप्शन कट जाता या तीन ऑप्शन कट जाता तो दूसरा अनुपात से भी चेक करके देखते। तो कैसे चेक करेंगे, अब आपको समझना है कि दूसरा जो अनुपात है वो कब का है। तो एक बार देख लेते हैं, चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात सात हो जाएगा, यानी चार वर्ष बाद का अनुपात दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, इसको चार वर्ष बाद में चेंज करना है, तो बाद में जाने के लिए आपको जोड़ना पड़ेगा, तो इसमें चार जोड़ देना है। तो इसमें चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह, इसमें चार जोड़ेंगे तो कितना होगा, यानी कि बारह चार सोलह, इसमें चार जोड़ेंगे तो अट्ठारह, इसमें चार जोड़ेंगे तो आठ चार बारह। समझने का कोशिश कीजिएगा। और चार वर्ष बाद का अनुपात कितना है P और Q का, तो देख लीजिए कहां पर है, यानी कि आठ अनुपात सात है। तो P का कितना है, आठ है, तो P का आठ है तो आठ से इसको डिवाइड करेंगे, आठ से ये डिवाइड होगा नहीं होगा, ये होगा, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। देखिए दोनों अनुपात से यानी कि बी ऑप्शन डिवाइड हुआ है, तो जो दोनों अनुपात से डिवाइड होगा वही होगा आंसर। बिल्कुल समझ में आ गया है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो इसका आंसर मिल गया था कौन सा, यानी कि बी ऑप्शन सही है। तो P की वर्तमान आयु कितना है, बारह वर्ष है। इस तरीके से आपको सीखना है, समझना है। एक बार अच्छा से सीख लेंगे, समझ लेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न चार नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है।
पांच संख्याओं का औसत नौ है, पांच संख्याओं में तीन संख्याओं का औसत सात है, अन्य दो संख्याओं का औसत क्या होगा? बहुत ही आसान है, समझने का कोशिश कीजिएगा। पांच संख्याओं का औसत नौ है तो सबसे पहले पांच संख्याओं का योग निकालेंगे। मैं शॉर्टकट में लिखूंगा, पांच संख्याओं का योग सबसे पहले निकालेंगे। तो योग निकालने के लिए मैं पहले बता चुका हूं, समझने का प्रयास कीजिएगा। औसत का प्रश्न है तो यहां पर योग निकालने के लिए क्या करेंगे, यानी कि पांच संख्या का औसत नौ है तो नौ गुने पांच करेंगे तो पांच संख्या का योग निकल जाएगा। तो यहां पर आपको क्या करना है, नौ पचे पैंतालीस, बहुत ही आसान है, यानी कि नौ गुने पांच करेंगे तो पांच संख्याओं का योग निकल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसमें बोल रहा है पांच संख्याओं में तीन संख्याओं का औसत सात है। अब बोल रहा है कि पांच संख्या में से तीन संख्याओं का औसत दिया हुआ है, कितना है, सात है। तो अब आपको मालूम हो जाएगा तीन संख्याओं का योग, तीन संख्याओं का योग मालूम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तीन संख्याओं का औसत सात है तो सात या इक्कीस, यानी कि तीन संख्याओं का योग कितना है, इक्कीस है। अब बाकी बच गया दो संख्या, तो इसमें क्या बोल रहा है, अन्य दो संख्याओं का औसत क्या होगा। अब क्या करेंगे, तो पांच संख्याओं के योग में से तीन संख्याओं के योग को माइनस करेंगे तो दो संख्या का योग मालूम हो जाएगा। तो देखिए कितना आएगा, यहाँ पर चार और यहाँ पर दो, यानी कि दो संख्या का योग कितना है, चौबीस है। तो दो संख्या का योग चौबीस आ गया। तो औसत निकालने के लिए क्या करते हैं, योग और बटे में टोटल संख्या, संख्या कितना है दो, तो यहाँ पर दो रखेंगे तो दो से डिवाइड कर देंगे तो बारह दूना चौबीस, यानी कि इसका सही आंसर कितना आ गया, बारह आ गया है। देख लीजिए कहां पर है, घ ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न पांच नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। निम्नलिखित में से किस वर्ष का कैलेंडर वर्ष 2003 के कैलेंडर जैसा है? बहुत ही आसान है, समझने का कोशिश कीजिएगा, 2003 के कैलेंडर जैसा। और ऑप्शन में जो दिया हुआ है क्या है, 2003 से बड़ा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस तरीके से लिखना है 2003, इसके बाद 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, इस तरीके से लिख लेना है। अब समझने का कोशिश कीजिएगा, एक बार अच्छा से समझना है। अब आपको क्या करना है, सभी का एक्स्ट्रा दिन लिखना है। 2003 कैसा वर्ष है, साधारण वर्ष है तो एक्स्ट्रा दिन एक होगा। 2004 लीप वर्ष है तो एक्स्ट्रा दिन दो होगा। 2005 साधारण है तो एक होगा, ये भी साधारण वर्ष है तो एक होगा, ये भी साधारण वर्ष है तो एक होगा, और ये 2008 लीप वर्ष है तो इसमें क्या होगा, दो होगा। अब आपको क्या करना है, इसको जोड़ के देखना है, जोड़ के देखना है, या तो सात आना चाहिए या तो चौदह आना चाहिए, समझने का प्रयास कीजिएगा। तो देखते हैं, तीन हो गया, चार पाँच छः दो आठ हो गया, डायरेक्ट सात आना चाहिए या चौदह आना चाहिए। यहां तक हम लोग जोड़े तो आठ आ रहा है। अब आगे बढ़ना है, अगर सात आ जाता तो आंसर हम लोग को मिल जाता, लेकिन सात डायरेक्ट नहीं आया, यहां तक में आठ आ रहा है। तो आगे बढ़ेंगे तो यहां पर देख लीजिए, ये साधारण वर्ष तो एक हो जाएगा, ये भी साधारण वर्ष तो एक हो जाएगा, ये साधारण वर्ष तो एक्स्ट्रा दिन, समझने का प्रयास कीजिएगा। अगर कैलेंडर का वीडियो नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा।
कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। 2012 कैसा वर्ष है, लीप वर्ष है तो एक्स्ट्रा दिन दो होगा, और 2013 साधारण वर्ष है तो एक्स्ट्रा दिन एक होगा। फिर से जोड़ के देखेंगे, सात तो पहले नहीं आया था, इस बार चौदह आना चाहिए। तो यहाँ तक आठ था, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, यानी कि यहाँ पर चौदह आ गया। समझने का कोशिश कीजिएगा, बहुत ही आसान है। चौदह आ गया तो आपको क्या करना है, इसका मतलब है कि 2003 का कैलेंडर किसके जैसा होगा। अब यहाँ पर आपको लास्ट में समझना है, ये वाला, जैसे यहाँ तक हम लोग जोड़े हैं तो चौदह आया है, तो ये साधारण वर्ष है या लीप वर्ष है। 2013 कैसा वर्ष है, साधारण वर्ष है। अब यहाँ पर एक स्टेप हम और लिख लेते हैं। अगर ये साधारण वर्ष है तो आपको एक स्टेप आगे बढ़ना है, अगर ये लीप वर्ष होता तो दो स्टेप आपको आगे बढ़ना होता। तो ये लास्ट वाला क्या है, साधारण वर्ष है, तो 2003 का कैलेंडर किसके जैसा होगा, यानी कि जस्ट 2013 के बाद रिपीट होगा, क्योंकि 2013 क्या है, साधारण वर्ष है, तो एक स्टेप आपको आगे बढ़ना है, यानी कि 2014 के जैसा होगा। तो देख लीजिए कहां पर है, यानी कि घ ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न छह नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। कुछ राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्ष में 800 रुपया तथा चार वर्ष में 840 रुपया हो जाती है, ब्याज की प्रतिशत दर है। बहुत ही आसान है, अगर आप चक्रवृद्धि ब्याज का वीडियो देखे होंगे तो इस प्रश्न को आप बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर लेंगे। तो इसमें क्या दिया हुआ है, तीन वर्ष और चार वर्ष का मिश्र धन दिया हुआ है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, एक बार मैं कॉन्सेप्ट को समझा देता हूं। तो ज्यादा वर्ष का मिश्र धन को कम वर्ष के मिश्र धन से डिवाइड करेंगे, उसी को कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आपको मिल जाएगा, यानी कि आर का वैल्यू निकल जाएगा। लेकिन मैं शॉर्टकट में बताऊंगा, और शॉर्टकट में मैं पहले बता चुका हूं, अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे चक्रवृद्धि ब्याज का तो आप जाके देख लीजिएगा। तो कैसे सॉल्व करना है, तो सबसे पहले ज्यादा वर्ष का मिश्रधन को लिखेंगे, कितना है 840 है, और बटे में कम वर्ष का मिश्रधन यानी कि तीन वर्ष का है, कितना है 800 है। अब यहाँ पर बराबर में क्या लेना है, तो बराबर में आपको क्या लेना है, यहाँ पर क्या है लगातार वर्ष, तीन वर्ष और चार वर्ष, यानी कि लगातार वर्ष का दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, one plus R by hundred करना है, सिर्फ और सिर्फ इतना करना है इधर में। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इधर में ले आएंगे। समझने का कोशिश कीजिएगा, 840 है और बटे में 800 है। एक बार कॉन्सेप्ट को समझना है, मैं समझा चुका हूं, अगर आप पहले वीडियो देखे होंगे तो आप भी इसको बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर लेते हैं या बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पर देखिए, इसको कैलकुलेट करने का कोई टेंशन नहीं है, अगर एलसीएम लेंगे तो 800 यहाँ पर आ जाएगा, तो 840 में 800 माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, 40 बचेगा और बटे में 800। समझने का कोशिश कीजिएगा, सीखना है, कैलकुलेट करने के लिए सीख गए तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर आर है और बटे में यहाँ पर 100 है। अब यहाँ पर देखिए ये दो जीरो और ये दो जीरो कैंसिल, आठ पच्चीस चालीस, यानी कि आर बराबर कितना आ गया पाँच परसेंट। देखिए इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है। अगला प्रश्न सात नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। किसी वस्तु के मूल्य में यदि 20 परसेंट की बढ़ोतरी करने पर बिक्री में 30 परसेंट की कमी होती हो तो आय में प्रतिशत वृद्धि या कमी होगी। बहुत ही आसान प्रश्न है और vviप्रश्न है। मैं प्रतिशत में इस तरह का प्रश्न को डिस्कस कर चुका हूं। अगर आप देखे होंगे वीडियो तो आप बहुत ही आसान तरीके से बिना कलम कॉपी यूज किए भी आंसर बता सकते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, 20 परसेंट का बढ़ोतरी किया है और बिक्री में 30 परसेंट का कमी हुआ है तो माइनस में 30 लेंगे। अब बढ़ोतरी वाला प्लस में और कमी वाला माइनस में और दोनों को गुना करेंगे, प्लस और माइनस को गुना करेंगे तो माइनस होगा और ये दोनों को यहाँ पर गुना करेंगे। ये मैं पहले बता चुका हूं, अगर आप वीडियो देखे होंगे प्रतिशत का तो बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, अगर आप नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा। और बटे में क्या करेंगे, 100 करेंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर माइनस करेंगे तो माइनस में 10 बचेगा और यहाँ पर तो माइनस में बचेगा ही क्योंकि यहाँ पर माइनस है। तो सबसे पहले दो जीरो काट लेते हैं और तीन दूना छः यानी कि यहाँ पर हो जाएगा छः और कितना हो जाएगा तो देख लीजिए माइनस यहाँ पर भी यहाँ पर भी तो जुट जाएगा तो माइनस सोलह हो जाएगा। यानी कि माइनस क्या दर्शाता है, यानी कि कमी हुआ है, यानी कि हानि हुआ है। तो इसमें क्या हो जाएगा, सोलह परसेंट का कमी। तो कहां पर है, ग ऑप्शन सही है, सोलह परसेंट कमी। अगला प्रश्न आठ नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। एक 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक पुल को 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए 21 सेकंड में पार करती है तो पुल की लंबाई होगी। समझने का कोशिश कीजिएगा, जब एक रेलगाड़ी पुल को पार करती है तो दूरी क्या लेते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस पुल की लंबाई। यहां पर कोई भी फॉर्मूला यूज करेंगे आंसर आ जाएगा, लेकिन आपको सबसे पहले समझना होगा। तो दूरी क्या लेंगे, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस पुल की लंबाई। तो दूरी का फॉर्मूला लिख लेंगे। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितना है, 130 मीटर है और पुल की लंबाई नहीं है, ज्ञात करना है। तो पुल की लंबाई हम मान लेते हैं P, यानी कि ये क्या हो गया, दूरी हो गया। तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। समझने का कोशिश कीजिएगा, चाल गुने समय। तो समय तो दिया हुआ है 21 सेकेंड। अब यहां पर आपको समझना है, यहां पर मीटर में है और ये सेकंड में है। अब यहां पर दूरी बराबर चाल गुने समय, तो चाल आपको देखना है यहां पर किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो चाल को भी आपको बदलना होगा मीटर पर सेकंड में। तो कैसे बदलेंगे, मैं बदलने के लिए भी पहले बता चुका हूं, अगर पहले का वीडियो आप देखे होंगे तो बहुत ही आसान तरीके से आप सॉल्व कर लेंगे। तो किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करेंगे, तो पांच बटे अठारह से गुना कर देंगे तो बदल जाएगा मीटर पर सेकंड में। देख लीजिए अठारह पच्चे नब्बे होता है और पांच पच्चे पच्चीस यहां पर रख देंगे। बहुत ही आसान है। तो देख लीजिए अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, 25 एकम 25 के 5 हो जाएगा और 25 दूना 50, 25 दूना 50 और दो बावन हो जाएगा। यहाँ पर इस तरीके से हो गया। अब यहाँ पर देख लीजिए 130 प्लस पी है, अब पी का वैल्यू निकालना है तो इसको उधर में ले जाके घटा देंगे। तो देख लीजिए इधर में कितना है, यानी कि 5 और पच्चीस है और इसको उधर में ले जाके घटाना है तो आप यहाँ पर सीधा लिख लेंगे तो घटाने में आसान होगा। देखिए यहाँ पर पाँच हो गया और यहाँ पर एक ढाई दस यानी कि बारह में से तीन तो यहाँ पर नौ यानी कि नौ तीन बारह होता है और यहाँ से एक ले चुके हैं तो यहाँ पर कितना है चार है, चार में से एक तो यहाँ पर तीन यानी कि तीन सौ पंचानवे। तो देख लीजिए कहाँ पर है, ख ऑप्शन सही है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, एक बार अच्छा से समझे रहेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला प्रश्न नौ नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। यदि टू एक्स प्लस वाई बराबर पाँच तथा three x minus four y बराबर दो हो तो टू एक्स वाई का मान क्या है, समझने का कोशिश कीजिएगा। अगर x और y का मान ज्ञात हो जाएगा तो टू एक्स वाई का मान निकल जाएगा। तो सबसे पहले x और y का मान निकालना होगा। तो सबसे पहले समीकरण को लिख लेना है टू एक्स प्लस वाई बराबर पाँच और दूसरा समीकरण है three x minus four y बराबर दो है। समझने का कोशिश कीजिएगा, मैं ट्रिक में बताऊंगा, अगर ट्रिक आपको अच्छा लगे तो ट्रिक को सीखने का प्रयास करना है। तो सबसे पहले x का वैल्यू निकालेंगे। x का वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना है, r बाई अल्फा करना है। अब यहाँ पर r और अल्फा एक नया चीज है, समझने का कोशिश कीजिएगा। जब x का वैल्यू निकालेंगे तो x को यहाँ पर ढक लेना है, बंद कर देना है, तो ये बच रहा है, तो इसमें आपको r बनाना है। R कैसे बनाएंगे, देखिए इस तरीके से r बन रहा है। तो r बनाने का मतलब इसको गुना करेंगे तो यहाँ पर अंक कितना है, एक है, तो एक गुने दो, तो यहाँ पर आपको दो रखना है। इसके बाद यहाँ पर माइनस रहेगा, इसको गुना कर लिए, माइनस दे दिए। इसके बाद आपको इसको गुना करना है, तो यहाँ पर माइनस है तो गुना करेंगे तो माइनस आएगा और एक माइनस पहले से है तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये चार पचे बीस यहाँ पर हो गया। अब आपको समझना अल्फा के बारे में। अल्फा के बारे में आपको क्या करना है, इसको बंद कर देना है। अल्फा के बारे में आपको क्या करना है, इसको बंद कर देना है। इधर में आपको अल्फा बनाना है। तो अल्फा कैसे बनेगा, देखिए इस तरीके से अल्फा बनेगा, यानी कि यहाँ पर इस तरीके से अल्फा बनेगा। एक बार अगर प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व होने लगेगा। तो देखिए इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन कम तीन, यहाँ पर माइनस का चिन्ह रहेगा। इसको गुना कर लिए, अब इसको गुना करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक माइनस है तो फिर से माइनस आएगा और दो चौके आठ, यानी कि एक माइनस है और एक माइनस फिर से आ रहा है तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा और यहाँ पर आठ, तो कितना हो गया देख लीजिए, यहाँ पर बाईस और बट्टे में ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि एक्स का वैल्यू आ गया है दो। अब आपको समझना है y के लिए, y में आसान होगा। अब आपको समझना है यहाँ पर जो अल्फा है दोनों के लिए अल्फा सेम होगा। अब आपको निकालना है y का वैल्यू, तो y का वैल्यू निकालने के लिए y को बंद कर देना है। Y का वैल्यू निकालने के लिए आपको y को बंद कर देना है, तो y को बंद कर दिए। आपको क्या करना है, y के लिए अल्फा बटे अल्फा करना है। अब यहाँ पर दोनों अल्फा है तो दोनों अल्फा एक नहीं है, समझने का कोशिश कीजिएगा, दोनों अल्फा एक नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे ऊपर वाला में y के लिए हम लोग ज्ञात कर रहे हैं तो y को बंद कर देना है। तो बंद कर देंगे तो क्या बचेगा, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, तो इसमें आपको क्या बनाना है, अल्फा। इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से अल्फा बन रहा है। तो इसको गुना करेंगे तो तीन पच्चे पंद्रह और माइनस का चिन्ह तो देना है, तीन पच्चे पंद्रह, और फिर इसको गुना करेंगे तो ये दोनों भी प्लस में, तो यहाँ पर हो जाएगा दो दूना चार।
और बटे में दोनों के लिए अल्फा सेम है, यानी कि ये जितना है उतना ही ये रहेगा। यानी कहने का मतलब है कि फिर से नीचे में जो अल्फा है उसके लिए आपको इसको बंद करना है और इधर में अल्फा बनाना है। तो यहाँ पर वही हो जाएगा, कितना आया है, यानी कि 11 आया था। तो यहाँ पर देख लीजिए कितना हो जाएगा, पंद्रह में चार घटेगा तो ग्यारह बचेगा और बटे में ग्यारह है, ग्यारह एकम ग्यारह यानी कि एक आ गया। Y का वैल्यू एक और x का वैल्यू दो, तो क्या निकलना था, टू एक्स वाई का मान ज्ञात कीजिए। तो क्या करेंगे, दो एक्स का मान कितना आया दो, वाई का मान आ गया एक, तो कितना हो गया दो दूना चार और गुने एक यानी कि चार। देख लीजिए कहाँ पर है, तो बहुत ही आसान तरीके से आंसर आ गया। अगर ये टेक्निक को आप समझ लेंगे, हम तो समझाने के चलते टाइम लिए और बड़ा किए, अगर आप समझे रहेंगे तो फटाफट कैलकुलेट करके आप आंसर बता सकते थे। अगला प्रश्न दस नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। आठ संख्याओं का औसत इक्कीस है, यदि प्रत्येक संख्या को आठ से गुना कर दिया जाए तो नई संख्याओं का औसत होगा। समझने का कोशिश कीजिएगा, बहुत ही आसान है, औसत का प्रश्न है और मैं औसत चैप्टर पढ़ा चुका हूं। अगर आप पहले वीडियो देखे होंगे तो इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको कलम और कॉपी यूज करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, देखते के साथ आंसर बता सकते हैं। तो क्या करना है समझने का कोशिश कीजिएगा। तो पहले वाला औसत कितना है, इक्कीस है। अब क्या बोल रहा है, अगर प्रत्येक संख्या में आठ से गुना कर देंगे और नया जो संख्या मिलेगा उसका औसत निकालेंगे तो क्या होगा, यानी कि नया औसत क्या होगा। तो आपको क्या करना है, गुना करने की बात बोला है तो पुराना औसत को आठ से गुना कर देंगे तो नया औसत मिल जाएगा, क्योंकि आठ से गुना करने की बात बोला है तो आठ से ही गुना करेंगे तो आठ एकम आठ और आठ दूना सोलह, यानी कि इसका आंसर मिल चुका है। देखिए इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है, लेकिन अगर आप सीखे रहेंगे समझे रहेंगे तभी इस तरीके से आप बना पाएंगे। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। बारह सौ तिरपन पावर में अठारह है का इकाई अंक कितना है, समझने का कोशिश कीजिएगा, एक बार मैं लिख लेता हूं, समझने का प्रयास कीजिएगा। कितना है, बारह सौ तिरपन है और इसका पावर में अठारह है। इसका मतलब क्या हुआ, बारह सौ तिरपन को अठारह बार गुना में लिखना है, गुना करना है, देखना है कि इकाई के स्थान पर क्या आता है। लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको क्या करना है, इसमें आपको सिर्फ ये जो लास्ट में अंक है इकाई के स्थान पर इसको लेके चलना है, यानी कि तीन का पावर अठारह लेके चलना है। इसका मतलब ही क्या हुआ, इसका मतलब हुआ तीन को अठारह बार गुना में लिखना है, गुना करके बताना है कि इकाई के स्थान पर क्या है। तो इस तरीके से भी नहीं करना है, आपको दिमाग लगाना है, टेक्निक लगाना है, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहले तीन का रिपीटेशन मालूम करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, जैसे तीन का पावर एक दे देंगे तो क्या होगा, यानी कि तीन ही रहेगा। तीन का पावर अगर दो रखेंगे तो तीन को दो बार गुना करेंगे तो तीन तिहाई नौ, तीन का पावर तीन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस, यानी कि इकाई के स्थान पर क्या आ रहा है, सात आ रहा है। सत्ताईस आया तो इकाई के स्थान पर जो है उसको लेके चलेंगे। अब फिर से हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर तीन का पावर चार रखना है, तो तीन का पावर अगर चार रखेंगे तो क्या होगा, तो क्या करेंगे, यानी कि तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, नौ नौ इक्यासी, तो इकाई के स्थान पर जो है उसको लेकर चलेंगे। तो देखिए इस तरीके से भी गुना करने का टेंशन नहीं है। अगर आप रिपीटेशन मालूम करना चाहते हैं तो देखिए कैसे करेंगे, जैसे तीन का पावर एक रखें तो तीन आया। अब आपको क्या करना है, तीन का रिपीटेशन मालूम करें तो तीन को तीन से गुना करिए, तीन तिया नौ आ गया। अब क्या करेंगे, नौ को तीन से गुना करिए तो नौ तिया सत्ताईस, यानी कि इकाई के स्थान पर सात आ गया। अब क्या करेंगे, सात को तीन से गुना करिए, सात या इक्कीस, इकाई के स्थान पर एक आ गया। अब क्या करेंगे, एक को तीन से गुना करिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन, यानी कि अगर तीन का पावर पांच रखेंगे तो इकाई के स्थान पर फिर से तीन आ जाएगा। अगर फिर से क्या करेंगे तो यहाँ पर तीन का पावर छः, फिर से आपको क्या करना है, तीन को तीन से गुना करेंगे तो फिर से नौ आ जाएगा। कहने का मतलब है कि यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, यानी कि चार के बाद इसके बाद फिर से तीन नौ सात एक रिपीट होएगा, यानी कि चार के बाद हमेशा इस तरीके से रिपीट होते रहेगा। तो इसी को बोलते हैं रिपीटेशन, यानी कि तीन का रिपीटेशन कितना है, तीन का रिपीटेशन चार होता है, दो का भी रिपीटेशन चार होता है। अगर आप याद किए हैं तो इस तरीके से करने का जरूरत नहीं पड़ेगा एग्जाम में। अगर याद नहीं है, भूल गए हैं, तो सबसे पहले आपको रिपीटेशन याद मतलब कि निकाल लेना है कि रिपीटेशन क्या है। अगर रिपीटेशन मालूम हो जाएगा तो बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको फिर से समझना है, मैंने तो मिटा दिया। अगर अब यहाँ पर एक बार अच्छा से समझ लेना है तो रिपीटेशन हम लोग को मालूम हो चुका है कि तीन का रिपीटेशन कितना है, चार है, तो पावर को चार से डिवाइड कर देना है। तो चार से डिवाइड करेंगे तो चार चौके सोलह, चार चौके तो कट गया, लेकिन दो बच गया, शेष कितना बच गया, दो, शेष बच गया है दो। अब आपको समझना है कि तीन का पावर दो बच गया है, तीन का पावर दो बच गया है तो तीन का पावर दो तो क्या हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, यानी कि इकाई के स्थान पर नौ होगा। अगर यहाँ पर तीन बच गया है तो आपको समझना है कि तीन का पावर तीन। अगर यहाँ पर चार तो बचेगा नहीं, क्योंकि चार बच, बचेगा ही नहीं, क्योंकि चार से डिवाइड करना है तो चार तो नहीं बचेगा, या तो या तो एक बचेगा, या तो दो बचेगा, या तो तीन बचेगा, या तो जीरो बचेगा। अगर तीन का पावर एक, शेष अगर एक आया तो आपको समझना है तीन का पावर एक यानी कि इकाई के स्थान पर तीन होगा। अगर शेष आया दो तो आपको समझना है कि तीन का पावर दो, इसका मतलब तीन तिहाई नौ, इकाई के स्थान पर नौ होगा। अगर तीन का पावर तीन, कहने का मतलब है कि शेष अगर तीन बचा है तो तीन का पावर तीन समझना है तो क्या हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि इकाई के स्थान पर सात। चार तो आएगा ही नहीं, क्योंकि चार से डिवाइड करना है तो चार तो शेष बचेगा ही नहीं, जीरो बचेगा। तो अगर जीरो बचेगा तो आपको समझना है, अगर जीरो बचेगा तो आपको समझना है तीन का पावर चार, अगर जीरो बचेगा तो आपको समझना है तीन का पावर चार, और तीन का पावर चार रहता है तो इकाई के स्थान पर क्या होगा, यानी कि एक होगा। बिल्कुल आपको अच्छा से समझना है।